गुड बॉर्णिंग केट्स कैसे हो मैं आशा करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे ठीक है तो केट्स आज हम अपनी दूसरी बुक में बाग शुरू करते हैं शब्द परिचे आओ पढ़िये सीखे और आगे बढ़िये हमने अपने लास्ट वाली वीडियो में राइटिंग वर्ग व्यंजन का कम्प्लीट कर लिया है तो अब हम अपनी इस भुक में रीडिंग वर्ग स्टार्ट करेंगे पेज नमबर 14 13 तक हम complete कर चुके हैं 14 हम start कर रहे हैं ओके केट्स दो वर्णों से बने बिना मात्रा वाली शब्द अभी तक हमारे व्यंजन थे तो व्यंजन को जोड़कर दो व्यंजन जोड़कर जो शब्द बनेगा वो कैसे बनेगा? वो हम आज देखते हैं ठीक है? अपने बुक के द्वारा यग यग दोनों वर्ण मिलके क्या बना? यग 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 नेक्ट पिक्चर व न व न वन अब आप ऐसे नहीं पढ़ेंगे व से वक, न से नल ऐसे नहीं पढ़ेंगे व न वन जो इनकी इंडिविजल पहचान है उसी के नुसार पढ़ेंगे व न वन ब स ब स बस बस नहीं? ब स बस यह क्या है? मुझे बताओ आप क्या है यह? येस क्या बोलेंगे इसको? क्या बोलेंगे इसको? ग्य ज गज नहीं बोलेंगे इंडिविजल ख त खत ख त खत खत अब ये क्या है? मुझे बताओ थ न थ न क्या बना? थन थन ओके कैसे पढ़ेंगे? थन अगर हम शब्द की बात करती हैं वैसे तो फो से फल है बट शब्द तो नहीं बना था ना हमने सिर्फ वन की पहचान की थी तब अब हमें इसको शब्द में पढ़ना हैं फो ल फल पिक्चर देखो नल की ये ना बिटा तो क्या है ये? न ल नल न ल नल तब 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 क प कप क प कप र थ रत तो आपने देखा बच्चो कि मैंने किसे साब किस तरह से रीडिंग की है आपको भी घर पे इसी तरीके से मैं सभी पैरेंट से रिकोस्ट करूंगी कि बच्चों को ये रीडिंग में उनकी पूरी हेल्प करें और जब बच्चे रीडिंग कर रहे हो उनकी वीडियो बनाएंगे और प्लीज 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 मुझे सेंड करेंगे और मेरे पर्सनल नंबर पी करेंगे गुरुप में नहीं करेंगे ओकी ओकी तैंक यू